आपका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम इन दो कलरों की ऊल से और नीडल ली है यहाँ पर हमने नाइन नंबर। इससे बहुत ही सुंदर हम एक नीटिंग डिज़ाइन बनाएँगे। इस डिज़ाइन को यहाँ पर देखिए मैंने बनाने के लिए फोर के मल्टीपल में फंदे लेके फाइव फंदे मैंने एक्स्ट्रा लिए हैं। तो तो यहाँ पर देखिए नीचे आप कोई भी बॉर्डर बनाइए, बॉर्डर बनाने के बाद ही हम इस डिज़ाइन को डालेंगे। तो यहाँ से बॉर्डर बनाने के बाद डिज़ाइन की पहली सिलाई और सीधी सिलाई, पहली सिलाई को किस तरह से बनाएँगे, स्टिच फंदे को तो सीधा ही बनाएँगे। आगे तीन फंदे हम फिर से देखिए सीधे बनाएँगे, एक, दो और तीन, यानी कि ये हमने टोटल एक स्टिच और तीन और टोटल चार फंदे हमने सीधे बनाए। एक फंदे को स्किप किया, आगे हम तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, एक फंदा स्किप करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा स्किप। आगे लास्ट के चार फंदे हैं, इनको भी हम सीधा ही बनाएँगे। तो ये डिजाइन की हमारी पहली सिलाई और सीधी सिलाई। पहली सिलाई को हमने सीधी साइड से बना के कंप्लीट किया। डिजाइन की दूसरी सिलाई उल्टी सिलाई। उल्टी सिलाई में हमने जो येलो कलर के फंदे हैं इनको उल्टा बनाना है और जो स्किप किया फंदा है इसको हमने स्किप करना है। उल्टी साइड से येलो फंदों को हम उल्टा उल्टा बनाएँगे और स्किप किया फंदा बेस वाले कलर का उसे ऐसे ही बिना बुना ऐसे उतार लेंगे। तो ये दूसरी सिलाई हमारी लास्ट के फंदे को सीधे ताकि किनारे से फिनिशिंग आए। तो ये दूसरी सिलाई को हमने उल्टी साइड से बना के कंप्लीट कर लिया। डिजाइन की यहाँ पर देखिए तीसरी सिलाई और सीधी सिलाई। तीसरी सिलाई को हमने किस तरह से बनाना है, पहले पहले फंदे को तो देखिए अब ऐसे ही उतारेंगे धागा अपनी ओर। इस फंदे को हम उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। जो स्किप किया फंदा था वो हमारा सीधा आना चाहिए। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, स्किप किया फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, स्किप किया सीधा फंदा आना चाहिए, धागा अपनी ओर, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा अपनी ओर, एक उल्टा, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो ये तीसरी सिलाई हमने यहाँ पर ध्यान से देखिए सीधी साइड से बना के कंप्लीट कर ली है। डिजाइन की चौथी सिलाई उल्टी सिलाई, चौथी सिलाई को हमने उल्टी साइड से पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुनना। चार सिलाई का डिजाइन है और ये आठ सिलाई में हमारा डिजाइन कंप्लीट होता है। इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को आप आगे बार बार रिपीट करेंगे तो आपका डिजाइन रेडीमेड लुक में बन के आएगा। तो ये चौथी सिलाई हमने यहाँ पर उल्टी साइड से उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट कर ली है। लास्ट का फंदा सीधा। तो डिजाइन की यहाँ पर देखिए पांचवी सिलाई और सीधी सिलाई, चार सिलाई इस तरह से दिखाई दी है। पांचवी सिलाई में हम ये बेस वाला कलर लगाएंगे। बेस वाला कलर लगा के ही हम पांचवी सिलाई को स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर पहले हमने येलो कलर से चार फंदे बनाए थे, अब की बार यही यहाँ पर चेंज है, इसमें हमने सेकंड कलर लगा के दो फंदे यहाँ पर सीधे बनाने। दो फंदे हमने सेकंड कलर यानी बेस वाले कलर से सीधे बनाए, एक येलो को स्किप करेंगे। अब फिर से वही चीज रिपीट, तीन फंदे सीधे बेस वाले कलर से, एक स्किप, तीन फंदे बेस वाले कलर से सीधे, एक फंदा स्किप, तीन फंदे बेस वाले कलर से सीधे, एक फंदा स्किप, लास्ट के फिर से दो फंदे जैसे स्टार्टिंग में आए थे इन्हें बेस वाले कलर से सीधा ही बनाएंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए पांचवी सिलाई को सीधी साइड से बनाते हुए हमने कंप्लीट कर लिया। डिजाइन की छठी सिलाई उल्टी सिलाई, जो बेस वाला कलर है ये, इन फंदों को हमने उल्टा उल्टा बनाना है, येलो को स्किप करना है। तो हम उल्टी साइड से छठी सिलाई को बेस वाले कलर के फंदों को उल्टा बनाएंगे, येलो को स्किप करेंगे।
तो ये देखिए छठी सिलाई उल्टी साइड से हमने बनाते हुए कंप्लीट कर ली है डिजाइन की सातवीं सिलाई। और यहाँ पर देख लीजिए सीधी सिलाई, सातवीं सिलाई को किस तरह से बनाएंगे हम। सातवीं सिलाई को थोड़ा सा ध्यान से देखिए। सातवीं सिलाई को इस फंदे को सीधा बनाइए या उतारिए, धागा अपनी ओर किया है, यानी कि ये फंदा सीधा बना लिया है या उतार लिया है, इसको उल्टा, धागा पीछे। येलो वाले को फिर से स्किप किए को सीधा बनाया जाएगा, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। जो ये येलो वाला फंदा है इसको हमने सीधा बनाना है स्किप किए हुए फंदे को। सातवीं सिलाई में धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये येलो वाला सीधा आना चाहिए, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। जो स्किप किया येलो फंदा है इसको सीधा बनाएंगे, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये फंदा सीधा। तो ये हमने यहाँ पर सातवीं सिलाई को सीधी साइड से बनाते हुए कंप्लीट कर लिया। डिजाइन की यहाँ पर देखिए आठवीं सिलाई और लास्ट सिलाई। आठवीं सिलाई को हम फिर से फोर्थ सिलाई की यानी कि चौथी सिलाई की तरह ही पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो बहुत ही सुंदर डिजाइन है और उल्टे सीधे का डिजाइन है। तो ये देखिए आठवीं सिलाई को हमने उल्टी साइड से उल्टा उल्टा बनाते हुए इसको कंप्लीट कर लिया। तो ये देखिए नौवीं सिलाई को हम फिर से जैसे मैंने पहली सिलाई बनाई थी येलो थ्रेड लगा के, फिर से इसी तरह से ही बनाएंगे। तो नौवीं सिलाई को भी आप बना लीजिए पहली सिलाई की तरह। जैसे चार फंदे यहाँ पर येलो कलर से सीधे बनाइए, एक स्किप कीजिए, आगे तीन फंदे येलो कलर से सीधे, एक स्किप। ये डिजाइन का फाइनल लुक हमारा कुछ इस तरह से बनता हुआ आया। तो डिजाइन आपके सामने है। अगर आपने मेरा डिजाइन पसंद आए, बताने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलती हूँ फ्रेंड्स अगली नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तो बने रहिए इसी तरह से आप हमारे चैनल के साथ।